Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज हम करने वाले हैं क्लास नाइन्थ की एसएसटी की बुक, जिसका आज हम करेंगे फर्स्ट चैप्टर। तो फर्स्ट चैप्टर की हाफ लेसन की वीडियो हमने बना दी है, जिसमें हमने आपको ये बताया था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू होने के क्या कारण थे। आज हम करेंगे कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय क्या-क्या, किस क्षेत्र में किस तरीके से विद्रोह हुआ, तो ये विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था। तो पहला जो क्वेश्चन है वो ये बनता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत में अंग्रेजी सैनिकों की कितनी छावनियाँ थी? तो इसका आंसर आ जाएगा छः छावनियाँ थी। और वो कौन-कौन सी थी, इसके नाम भी आपको याद करने जरूरी हैं। तो कौन सी थी? नसीराबाद, नीमच, देवली, ब्यावर, एरनपुरा और खैरवाड़ा। ये छः छावनियाँ थी। और इसे आप एक ट्रिक के थ्रू भी याद कर सकते हैं। और ट्रिक है एनी ने मेरा ब्याह नहीं देखा। तो एनी से बन जाएगा एरनपुरा, ने से नीमच, ब्याह से बन जाएगा ब्यावर, यानी कि एनी ने मेरा ब्याह नहीं से यानी नसीराबाद, देखा में दे से बन जाएगा देवली और खा से खैरवाड़ा। तो इस तरीके से एक लाइन के थ्रू आप इन छह छावनियों को याद कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन बनता है कि इन छावनियों में कुल कितने सैनिक थे? तो इस छावनी में टोटल पाँच हज़ार सैनिक थे, बट इसमें अंग्रेज सैनिक नहीं थे सारे, इसमें केवल तीस अंग्रेज अधिकारी थे। इसके अलावा जितने भी सैनिक थे वो राजस्थान के लोग ही थे। तो इसके बाद क्या हुआ कि जब मेवाड़ में क्रांति की शुरुआत हुई थी तो मेवाड़ की जो क्रांति की सूचना है वो राजस्थान के एजीजी को प्राप्त होगी, जिसके कारण उन्होंने क्या किया, देसी रियासतों के जितने भी शासक थे उन्हें ये निर्देश दिया कि आप बाहर से कोई भी क्रांतिकारी को राज्य में प्रवेश करने नहीं दोगे, और अगर यहाँ के यानी कि कोई भी ब्रिटिश सत्ता का विरोध करता है तो आप उसका दमन कर दोगे। तो यहाँ पर जो छः छावनियाँ थी उसमें से कुछ छावनियों में क्या है, विद्रोह हुआ। तो पहला जो विद्रोह है वो कहाँ पर हुआ था, नसीराबाद में। तो इसका क्या कारण था? तो अगर क्वेश्चन ये आता है कि नसीराबाद में क्रांति का क्या कारण था, तो यहाँ पर था पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री। तो इस समय क्या था कि जो अजमेर था वहाँ पर नसीराबाद में पंद्रहवीं व तीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, भारतीय तोपखानों की सैनिक टुकड़ी और पहली बम्बई लॉसेंट्स के सैनिक विद्यमान थे। तो जैसे ही मेरठ में विद्रोह की सूचना मिली तो जो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री थी उनके सैनिकों ने सोचा कि सारी कार्यवाही है जो वो भारतीय सैनिकों को कुचलने के लिए की गई है और तोपें भी उन्हीं के विरुद्ध प्रयोग करने के लिए तैयार की गई हैं। और इसी कारण क्या हुआ कि उन लोगों के जो भारतीय सैनिक थे उनमें क्या है, विद्रोह की भावना जागृत होगी। और जैसे ही जो पंद्रहवीं बंगाल इन्फेंट्री की जो टुकड़ी थी वो काफ़ी टाइम से क्या अजमेर में उन शस्त्रागार की रक्षा कर रही थी, बट जब यानी कि अंग्रेजों को थोड़ा डर हुआ तो उन्होंने क्या किया कि जो पंद्रहवीं बंगाल इन्फेंट्री थी उसे नसीराबाद में भेज दिया, जिसके कारण भारतीय जो सैनिक थे उनके मन में ये धारणा आ गई कि क्या अंग्रेजों को हमारे ऊपर विश्वास नहीं था, जिसके कारण उन्होंने इस यानी कि जो सैनिक टुकड़ी है उसे कहाँ पर नसीराबाद में भेज दिया। इसी कारण वे गुस्सा हो गए थे ब्रिटिश अधिकारियों से और यही कारण था जिसके कारण नसीराबाद में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई। तो आपका जो क्वेश्चन है वो ये बनता है कि राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है वो कब शुरू हुई थी? तो इसका आंसर आएगा 28 मई अठारह सौ सत्तावन को। और कारण क्या था? पंद्रहवीं बटालियन नेटिव इन्फेंट्री के सैनिकों ने क्या है तोपखाने पर अधिकार कर लिया। तब कारण क्या था कि जो पंद्रहवीं बटालियन थी उसे क्या है नसीराबाद में भेज दिया था, जिसके कारण लोगों को गुस्सा आया। उन्होंने क्या किया कि जो बटालियन की नेटिव इन्फेंट्री थी उस तोपखाने पर अपना अधिकार कर लिया। सैनिक है जो उन्होंने शस्त्रागार है जो वो भी लूट लिए। इसके साथ ही उन्होंने जो अंग्रेज सैनिक अधिकारी थे मेजर स्पॉटविट और कर्नल न्यू बारी, इसकी भी क्या है हत्या कर दी। तो क्वेश्चन ये आ सकता है कि ये जो भारतीय सैनिक थे उन्होंने किन अंग्रेज अधिकारियों की हत्या की थी? तो इसका आंसर आ जाएगा मेजर स्पॉट स्पॉटिसवुड और कर्नल न्यूबारी है जो उनकी यानी कि हत्या कर दी थी। इसके साथ ही क्या हुआ कि खजाने की जो तिजोरियाँ थी वो भी तोड़ दी गई थी, पर इन विद्रोही सैनिकों ने चार ब्रिटिश अधिकारियों के अलावा रक्त की एक भी बूंद नहीं यानी कि बहाई। इन्होंने सिर्फ उन्हीं विद्रोही सैनिकों को क्या है मार दिया था। तो छावनी की तहस नहस के बाद इन्होंने क्या किया कि ये जो सैनिक थे गुस्से में दिल्ली की ओर प्रस्थान कर गए और 18 जून अठारह सौ सत्तावन को क्या है ये दिल्ली में पहुँच गए और दिल्ली में डेरा डाले अंग्रेजी पलटन पर पीछे से आक्रमण किया, जिसके कारण अजमेर है जो वो परास्त हो जाए। तो इस तरीके से नसीराबाद की जो छावनी है उसके जो क्वेश्चन है वो यही बनते हैं कि पहला कि ये कब हुई थी क्रांति, तो ये कब हुई थी 28 मई को, और 28 मई अठारह सौ सत्तावन को ये क्रांति हुई थी। कारण क्या था? पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के कारण क्या है क्रांति हुई थी। एंड इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है वो ये बनता है नीमच में क्रांति। तो नीमच में क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो जैसे ही नसीराबाद में क्रांति हुई तो इसकी सूचना है जो वो नीमच में भी पहुँच गई थी। नीमच है जो वो वर्तमान समय में कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। ठीक है, तो जो नीमच में क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तीन जून अठारह सौ सत्तावन को क्रांति की शुरुआत हुई। तो यहाँ पर भी क्रांतिकारी थे, उन्होंने क्या है छावनी को लूट लिया और वहाँ पर क्या है आग लगा दी। इसके बाद जो क्रांतिकारी थे वो नीमच से रवाना होकर सरकारी बंगलों को लूटते हुए लूटते हुए और आग लगाते हुए शाहपुरा पहुँचे। शाहपुरा के शासक ने क्रांतिकारियों को भोजन व ठहरने की सहायता दी। तो आपका क्वेश्चन ये बनता है कि जो नीमच के क्रांतिकारी थे जब वो दिल्ली की ओर प्रस्थान कर रहे थे तो उन्होंने कहाँ पर अपना ठहराव किया था, कहाँ पर रुके थे? तो वे शाहपुरा में रुके थे। इसके बाद वो निम्बाहेड़ा पहुँचे और वहाँ पर भी जनता ने उनका बहुत ज़्यादा स्वागत किया। तत्पश्चात क्रांतिकारी है जो वो देवली, टोंक और आगरा से होते हुए दिल्ली में पहुँच गए। तो मार्ग में अनेक स्थानों पर जनता ने क्रांतिकारियों का स्वागत किया था।
इसके बाद नीमच से क्रांतिकारियों के चले जाने के पश्चात ए जी जी लॉरेंस के निर्देशन पर, यानी कि जो कप्तान शावर्स थे, उन्होंने कोटा, बूंदी और मेवाड़ की राजकीय फौजों की सहायता से 8 जून अठारह सौ सत्तावन को नीमच पर पुनः अधिकार कर लिया। तो ये किसने अधिकार किया था? तो ये कप्तान शावर्स है जो उन्होंने किया था और ये किसके कहने पर किया था? ए जी जी लॉरेंस के। यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो राजस्थान के ए जी जी कौन थे? तो कौन थे? लॉरेंस। इसके बाद आगे है एरनपुरा और औवा की क्रांति। तो एरनपुरा की जो क्रांति है उसमें देखते हैं कि अंग्रेजों के विरुद्ध जो भी विद्रोह का झंडा था वो धीरे धीरे उठने लग गया था, जिसके कारण एरनपुरा में जो स्थित जोधपुर की एक सैनिक टुकड़ी को जब नसीराबाद की क्रांति की सूचना मिली तो एरनपुरा में भी क्या है, क्रांति की शुरुआत होगी। तो आपका क्वेश्चन ये बनता है कि एरनपुरा में क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? तो 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को क्या है, क्रांति शुरू हुई थी। तो क्रांतिकारी ने एरनपुरा स्टेशन को लूटा, उसके बाद उन्होंने मारवाड़ के रास्ते दिल्ली की ओर रवाना हो गई। तब क्रांतिकारी है जो वो पाली पहुंचे तो औवा औवा के ठाकुर कौन थे? खुशहाल सिंह, उन्होंने उनकी हेल्प की थी। तो औवा का जो ठाकुर था वो मारवाड़ का शक्तिशाली क्या थे? सामंत थे। तो वह अंग्रेजों व जोधपुर के जो महाराजा दोनों का विरोधी था। ऐसा कहता कहा जाता है कि मेवाड़ और मारवाड़ के अनेक सामंत अपनी सेनाएं लेकर ठाकुर जो खुशहाल सिंह की सहायता के लिए औवा में पहुंचे थे। तो जो यानी कि आप ये क्वेश्चन कह सकते हो कि किसने एरनपुरा के जो सैनिक है, क्रांतिकारी है, उनकी हेल्प की थी? तो औवा के ठाकुर खुशहाल सिंह ने। तो जोधपुर के महाराजा ने सिंह कुशल राज के नेतृत्व में एक फौज अंग्रेजों का दमन करने हेतु औवा में भेजी, जिसके कारण क्या हुआ कि 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन के औवा के ठाकुर व क्रांतिकारी की संयुक्त सेना ने जोधपुर की राजकीय फौज को पराजित कर दिया। यानी कि जोधपुर की जो राजकीय फौज थी और जो औवा के ठाकुर और जो क्रांतिकारी थे उनके बीच में एक युद्ध हुआ था। और ये युद्ध कब हुआ था? 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। और इस युद्ध का नाम क्या था? तो ये जो युद्ध है वो था बैट चेला, यानी कि ये बिठोदा का युद्ध था। तो इस संघर्ष में क्या हुआ कि किलेदार अनार सिंह जो थे, एक तो वो मारे गए थे, दूसरा सिंघवी कुशल राज जान बचाकर वहां से भाग गए थे। तो जोधपुर फौज की तोपें में बहुत सारी युद्ध सामग्री है जो क्रांतिकारियों के हाथ में लगी थी, जिसके कारण क्या हुआ कि ये वापस एक और युद्ध हुआ। पहले 8 सितंबर को हुआ था, दूसरा जो युद्ध था वो था 18 सितंबर को। अब 18 सितंबर को यहाँ पर लॉरेंस की सेना आई थी, यानी कि यहाँ पर एजीजी आया था और क्रांतिकारियों के बीच में संघर्ष हुआ, यानी कि ठाकुर खुशहाल सिंह और उनके जो साथी क्रांतिकारी थे उनके बीच में एक संघर्ष हुआ, जिसे जिसमें क्या हुआ कि जो लॉरेंस था वो हार गया। यानी कि जो दोनों ही युद्ध में किसकी विजय हुई थी? तो ये ठाकुर खुशहाल सिंह की विजय हुई थी। तो इसके बाद क्या हुआ कि जॉर्ज लॉरेंस है जो औवा की पराजय को बुला नहीं सका और उन्होंने क्या किया कि औवा के ठाकुर से बदला लेने के लिए उसमें ब्रिगेडियर होम्स के नेतृत्व में एक विशाल सेना है जो वो औवा में भेजी और 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन को ये जो होम्स था उन्होंने औवा पर वापस आक्रमण किया। दोनों सेनाओं के बीच में काफी संघर्ष हुआ, जिसके कारण क्या हुआ कि जो ठाकुर खुशहाल सिंह थे उन्होंने क्या किया, औवा को छोड़कर वो सलूम्बर में चले गए।
और जो वहाँ की ब्रिटिश फोर्स थी उसने क्या किया, औवा पर अपना अधिकार कर लिया। तो इस तरीके से औवा के में इस यानी कि संघर्ष हुआ। इसके बाद है मेवाड़ में क्रांति की गूंज। तो इस समय मेवाड़ की जनता में भी क्या है, अंग्रेजों के विरुद्ध काफ़ी रोष था। तो मेवाड़ के जो अधिकांश सामंत थे वो ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध में थे। तो इसी कारण क्या हुआ, लेकिन जो मेवाड़ के महाराणा थे उन्होंने अपनी सूझबूझ से और अंग्रेज अंग्रेज कप्तान शावर्स के कठोर रुख ने इस स्थिति को बदलने में संभाल लिया था। यानी कि मेवाड़ की जनता विद्रोह करना चाहती थी, बट जो मेवाड़ के महाराणा थे और जो अंग्रेज थे वो आपस में मिले हुए थे और उन्होंने क्या है कि लोगों को यानी कि लोगों का दमन करना शुरू कर दिया था। तो इस समय जो महाराणा व कंपनी की सरकार दोनों ने मिलकर मेवाड़ के सामंतों में यह बहता कि अतः दोनों एक दूसरे के सहयोग के साथ करने के लिए बाध्य हो गए। तो जो मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह थे उन्होंने सताईस मई अठारह सौ सत्तावन को अपने सभी सामंतों को एक पत्र भेजकर क्या कहा था कि ब्रिटिश सैनिक कार्यवाही में सहयोग करें और पॉलिटिकल एजेंट कप्तान शावर्स के निर्देश है जो उनका आपको क्या है पालन करना होगा। दूसरी ओर जो कप्तान शावर्स था उन्होंने विरोधी सामंत है जो उनको चेतावनी दी थी कि जो भी शांति भंग करने का प्रयास करेगा उसे क्या है कठोर दंड दिया जाएगा। यहाँ तक कि सलूम्बर के रावत केसरी सिंह हैं जो उन्होंने भी मेवाड़ के महाराणा के अधिकारियों को चुनौती देते हुए यह कहा था कि हम आठ दिन में अपनी परंपरागत अधिकारों की मांग को स्वीकार नहीं किया गया तो चित्तौड़ की गद्दी पर महाराणा के किसी प्रतिनिधि को नहीं को बैठा देंगे। तब कप्तान जो शावर था उन्होंने रावत केसरी सिंह की चेतावनी दी कि यदि उन उसने महाराणा के विरुद्ध किसी भी कार्रवाई में भाग लिया तो उसे उसकी जागीर से यानी कि हटा दिया जाएगा। तो इस तरीके से जो शावर था उसने इस धमकी से रावत सिंह को शांत कर दिया। यानी कि इसमें यह बताया गया कि किस तरीके से जो मेवाड़ है उन्होंने भी वहाँ की जनता ने भी विद्रोह करना शुरू किया था, बट वहाँ के जो शावर्स थे और जो अंग्रेज थे उन्होंने मिलकर दोनों ने मिलकर दमन कर दिया। तो उसके बाद है कोटा में क्रांति। तो कोटा में जो क्रांति हुई थी वो एक जन क्रांति थी। तो राजस्थान के राज्य में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो कोटा है उसका एक महत्वपूर्ण स्थान है। इसका मेन कारण क्या था कि पॉलिटिकल एजेंट जो वहाँ कौन था, बर्टन। तो बर्टन ने कोटा महाराव को यह सलाह दी थी कि कुछ अफसर वफादार नहीं है, उन, उनका जो रवैया है वो अंग्रेजी विरोधी है। जिसके कारण क्या हुआ कि बर्टन ने जिन अफसर अफसरों को सौंपने की मांग दी थी उसमें जयदयाल, रतनलाल और जियालाल आदि प्रमुख थे। तो मेजर बर्टन द्वारा महाराव को यह सलाह दी गई थी कि वह किसी भी महाराव की फौज या फौज के अधिकारियों पर प्रकट हो गई। तो फौज के सभी जो सिपाही थे वो क्रोध से पागल हो गए और उन्होंने मेजर बर्टन से बदला लेने का निश्चय किया। इसी को लेकर 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को कोटा के जो सैनिक हैं उन्होंने क्रांति का बगुल बजा दिया।
तो इसके बाद क्या हुआ कि यानी कि वहाँ के जो लोग थे उन्हें भी क्या है गुस्सा आ गया, जिसके कारण वहाँ के लोगों ने मेजर बटन और उसके दो पुत्र थे उनकी क्या है हत्या कर दी। इसके बाद क्रांतिकारियों ने मेहराब को एक संधि पत्र पर हस्ताक्षर करने के लिए विवश किया, जिसमें क्या है नौ शर्तें थी। इसके साथ ही यह शर्त भी रखी थी कि मेजर बटन और उसके पुत्र की हत्या जो स्वयं महाराव के आदेश से की गई है, आपको ये बात माननी पड़ेगी, ये बात कही गई थी। जिसके कारण महाराव को क्रांतिकारी की इच्छा के अनुसार व्यवहार करने के लिए तब तक विवश किया गया जब तक कि करौली से सैनिक सहायता प्राप्त नहीं हुई। तो क्रांतिकारियों का कोटा शहर में छः महीने तक अधिकार है, यानी कि जो क्रांतिकारी थे उन्होंने छः माह तक तो उस पर अधिकार किया। बट बाद में क्या हुआ कि जब करौली के जो शासक थे उन्होंने जब कोटा की हेल्प की तो यहाँ पर जो क्रांतिकारियों का दमन करना शुरू हो गया था। तो क्रांतिकारियों ने शहर में लूटमार अत्याचार कर नगरों के जो लोगों में भीषण आतंक फैला दिया था। तो यह स्थिति तब तक बनी रही जब तक कि मेजर रॉबर्ट्स नसीराबाद से पचपन सौ सैनिक लेकर 22 मार्च अठारह सौ अठावन को चंबल नदी के किनारे पहुँचा। उन्होंने तोपों से क्रांतिकारियों पर धुआंधार गोले बरसाए और उसने यानी उन्हें कोटा से बाहर भागने के लिए विवश कर दिया। तब जाकर जो कोटा क्रांतिकारियों से मुक्त हुआ, यानी कि उस समय तक किसका नेतृत्व था? भारत के क्रांतिकारियों का। और इनका नेतृत्व किसने किया था? तो जयदयाल और मेहराब खान है जो इन्होंने नेतृत्व किया था। इसके बाद है कि अन्य राज्यों में क्रांति की गूंज। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है जो वो मेवाड़, मारवाड़ और कोटा तक ही सीमित नहीं थी, अन्य राज्यों में भी हो गई थी। जैसे कि भरतपुर जो कि आगरा व मथुरा के काफ़ी नज़दीक है, वहाँ पर भी क्रांति के समय अशांत रहा। तो मथुरा में विद्रोह होने के बाद जो भरतपुर शहर है वहाँ पर भी क्या है उत्तेजना फैल गई थी। तो भरतपुर के महाराजा ने वहाँ के जो पॉलिटिकल एजेंट कौन थे, मॉरिसन, उनको क्या है भरतपुर छोड़कर जाने, भरतपुर यानी कि छोड़ने की सलाह दी, क्योंकि महाराजा को यह आशंका थी कि उनकी उपस्थिति में नीमच की जो क्रांतिकारी है वो भरतपुर पर आक्रमण कर देंगे। तो महाराजा की सलाह पर क्या हुआ कि जो मॉरिसन थे वो भरतपुर छोड़कर चले गए। तो क्रांति की अवधि में भरतपुर की रियासत में बड़ी विषम थी। तो क्रांतिकारी जो सैनिक की अनेक टुकड़ियाँ हैं जो वो भरतपुर की सीमा पर यानी कि होकर गुजरी। तो भरतपुर की गुर्जर और जो मेवाती जनता थी उन्होंने क्या किया, क्रांति के पीछे नहीं हुए और खुलकर क्रांति में भाग लिया। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या हुआ कि भरतपुर की जनता के मन में यह विश्वास हो गया था कि भारत में ब्रिटिश सत्ता है जो वो समाप्त होने जा रही है। तो इस तरीके से यहाँ पर भी क्या है क्रांति की शुरुआत होने लगी थी। तो धौलपुर है जो रियासत में भी काफ़ी गंभीर उपद्रव हुए थे और अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन के प्रारंभ में ग्वालियर व इंदौर के क्रांतिकारियों की संयुक्त सेना है जो वो धौलपुर में प्रविष्ट हो गई थी। तो ये कब हुई थी? अठारह सौ सत्तावन में। कौन से क्रांतिकारी की संयुक्त सेना हुई थी? तो ग्वालियर और इंदौर की। कहाँ पर यानी कि प्रवेश हुआ था? तो धौलपुर में। ये आपके क्वेश्चन है जो वो इंपॉर्टेंट बनते हैं। एंड इसके बाद जो क्वेश्चन है वो ये बनता है कि जयपुर के महाराजा को इस पदाधिकार राव शिव सिंह ने यह सलाह दी थी कि अंग्रेज़ व मुगल बादशाह बहादुर शाह दोनों के बीच में मित्रतापूर्वक संबंध बनाए रखें। किंतु इनके प्राइवेट सेक्रेटरी पश्चिम शिवदीन ने महाराजा पर अंग्रेज़ों के साथ देने के लिए ज़ोर डाला, जिसके कारण क्या हुआ कि जयपुर में नवाब विलायत खां, मियाँ उस्मान खां और सादुल्ला खां मुगल सम्राट से मिलकर ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध क्रांति का षड्यंत्र रच रहे थे। तो क्या हुआ कि जो मुगल सम्राट के साथ किए गए इस पत्र व्यवहार की जानकारी जब महाराज को मालूम हुई, अतः उन्होंने सादुल्ला खां को राज्य से निकाल दिया और शेष दोनों को क्या किया, बंदी बनाकर रख दिया। तो इसी तरीके से टोंक में भी क्या हुआ कि नवाब की सेना ने मीर खा, आलम खां के नेतृत्व में विद्रोह कर दिया और टोंक का जो नवाब है वो अंग्रेज़ों ने मार, अंग्रेज़ों के साथ था, बट जो नवाब की सेना थी उन्होंने क्या है, नीमच के क्रांतिकारियों को टोंक आने के लिए आमंत्रित किया। इसकी सहायता से नवाब के जो किले को घेर लिया गया और नवाबों ने सैनिकों को डराने धमकाने का भरपूर प्रयास किया, बट ये भी क्या हुआ, असफल हो गया।